हाय फ्रेंड्स, कैसे आप सब? मैं हूं प्रतीक और आप देख रहे हैं Trading Topper. आज हम बात करने वाले हैं wipro share के बारे में। आज जो है हम इसके डिटेल टेक्निकल फंडामेंटल दोनों एनालिसिस करेंगे, लेकिन टेक्निकल चार्ट पे एक अच्छा खासा पैटर्न हमें नजर आएगा, उसके बारे में बात करेंगे कि अभी इसका क्या टाइम चल रहा है। मतलब ये डाउन साइड ट्रेंड जो चल रहा था ये रुक चुका है, यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया है, किस वैल्यू पे सपोर्ट लिया है, यहाँ पे रेजिस्टेंस फर्स्ट कहाँ पे फेस करेगा, कहाँ से मोमेंटम शिफ्ट होता हुआ हमें दिख सकता है, उसके बारे में आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं। इसी के साथ अगर हम इसके मोमेंटम की बात करें तो मोमेंटम अभी जो है वो न्यूट्रल चल रहा है। शेयर जो था डाउन साइड में था, अभी न्यूट्रल पे आ चुका है, जो कि एक अच्छी बात है। डाउन साइड से न्यूट्रल पे मोमेंटम शिफ्ट हो रहा है। और अगर हम बात करें चेकलिस्ट, तो चेकलिस्ट पे 40 निगेटिव 9 पॉजिटिव, तो यहाँ पे जो रैंक आ रहा है वो मिडल आ रहा है, लेकिन वो जो है वो रेड साइड की तरफ जाता हुआ हमें जो है वो पिन दिख रही है। अगर हम बात करें एनालिसिस, तो 42 एनालिसिस यहाँ पे किए गए, उसमें से 9 analysis strong buy, 3 analysis buy, 14 analysis hold की तरफ है, 10 एनालिसिस सेल की तरफ है, 6 एनालिसिस स्ट्रॉन्ग सेल की तरफ है। तो यहाँ पे ओवरऑल वोट जो आ रहा है वो होल्ड की तरफ, तो इससे भी हमें कुछ पता नहीं चल रहा। अभी मार्केट भी अगर हम बात करें तो यहाँ पे डाउन साइड के बाद यहाँ पे ये अभी थोड़ा सा साइड की तरफ जो है वो जाते हुए दिखेगा। पब्लिक वोट की बात करेंगे, पब्लिक वोट क्या जाता है, पब्लिक वोट जो है वो 70% पीपल बाई की तरफ है, 10% होल्ड की सेल की तरफ है, होल्ड की तरफ 19.47% लोग जो है वो वोट कर चुके हैं। यहाँ पे लगभग लगभग 3000 पीपल्स ने वोट किया, उसमें से 70% लोग जो है वो बाई की तरफ है, मतलब ग्रीन साइड की तरफ वो शेयर को लेके जाना चाहते हैं, जो कि एक अच्छी बात है। अगर हम बात करें तो अगर हम आ जाते हैं इनके जो है टेक्निकल चार्ट पे, तो ये इसका टेक्निकल चार्ट फंडामेंटली कंपनी जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। विप्रो एक बड़ा ब्रांड है, हम इसे कह सकते हैं, मतलब एक बहुत अच्छी खासी कंपनी है। इसी के साथ इनका बड़ा मार्केट कैप भी है और स्टॉक पी ट्वेंटी का ही है। बुक वैल्यू 190 की है, करंट प्राइस जो है वो थोड़ी सी आगे है, लेकिन कंपनी के बाकी के फंडामेंटल जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। बहुत स्ट्रॉन्ग कैसे है, तो आर ओ सी है 21.1, आर ओ ई है 20.3, तो आर ओ सी आर बहुत बढ़िया है। इस वजह से कंपनी डिविडेंड भी अच्छा खासा प्रोवाइड करती है। अगर हम बात करें और इनका बिजनेस किस चीज़ का है, तो आईटी सर्विसेज का इनका मेन बिजनेस है। अगर हम बात करें तो आईटी सर्विसेज इनका सेगमेंट में ये कंपनी जो है वो 97% रेवेन्यू इनका आईटी सर्विसेज से जनरेट होता है। और आईटी सर्विसेज में ये अच्छा प्रॉफिट भी बना रही है, थोड़ा सा कर्जा है कंपनी पे, 0.27 का डेप्ट इक्विटी रेशियो बन रहा है, 70,593 करोड़ का इनका डेप्ट है। इसी के साथ अगर हम स्टॉक पी की बात करें तो स्टॉक पी जो है वो 20.7 है, इंडस्ट्री स्टॉक पी 27 है। तो इंडस्ट्री स्टॉक पी से 7 नंबर से स्टॉक पी जो है वो हमें कम वैल्यू पे अवेलेबल है, मतलब स्टॉक पी अच्छा चल रहा है, स्टॉक पी कह रहा है कि वैल्यूएशन जो है वो ठीक है, जो कि एक और अच्छी बात हमें देखने को मिल जाएगी। वो क्यों ठीक है, इतनी अच्छी कंपनी है लेकिन हमें कम प्राइस पे अभी अवेलेबल है क्योंकि इसका डाउन ट्रेंड चल रहा था। तो यहाँ पे ये शेयर जो था लगभग 700 के आसपास ट्रेड कर रहा था, वहाँ से जो इसने गिरावट चालू हुई वो अभी जो है वो रुकते हुए हमें दिख रही है। अभी जो प्राइस चल रहा है वो फोर के आसपास इसका ट्रेड कर रहा है, जो कि एक हमारे लिए चांस बनता हुआ मुझे तो नजर आ रहा है, क्योंकि फंडामेंटल अच्छी है, इंडस्ट्री अच्छी है, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री है, अपनी इंडस्ट्री में टॉप 5 कंपनीज में ये कंपनी रैंक करती है। आप देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पे टीसीएस और फोर्थ नंबर पे जो है हमारी विप्रो यहाँ पे सीधे सीधे देखने को मिल जाएगी। तो मार्केट कैप बड़ा है कंपनी का, प्रॉफिट्स भी हम देखेंगे। प्रॉफिट्स की बात करें तो प्रॉफिट जो है वो 2564 करोड़ का है, पिछले बार 3000 करोड़ का था, उससे पहले 2000। तो यहाँ पे एक बार भी कंपनी ने लॉस नहीं किया है। हर बार 2000 करोड़ से ज़्यादा का प्रॉफिट ये कंपनी बनाती है। पिछली बार तो 3000 का बनाया था। तो ये एक अच्छी कंपनी जो है वो यही दर्शाती है कि कंपनी लॉस नहीं करती, कंसिस्टेंटली प्रॉफिट करती है। सेल्स की बात करें तो 21,000 की सेल्स बनी है। सेल्स में सबसे अच्छी बात यह है कि सेल्स ऑल टाइम हाई पे पहुंच चुकी है। पिछली बार की सेल्स थी 20,861, इस बार की सेल्स है 21,526। तो यहाँ पे जो है वो सेल्स इंक्रीज हो चुकी है। सेल्स बढ़ेगी, प्रॉफिट बढ़ेंगे, प्रॉफिट बढ़ेगी, शेयर प्राइस बढ़ेगी। अभी जो शेयर प्राइस है वो डाउन आ चुकी है। फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी अगर कम प्राइस पे अवेलेबल है तो ये बहुत अच्छा खासा चांस मुझे तो नजर आता है। अगर हम बात करें टीटीएम की प्रॉफिट्स की तो 11,000 करोड़ का प्रॉफिट है, पिछली बार 12,000 का, उससे पहले 10,000। तो लगभग हम बात करें लास्ट थ्री ईयर्स की, लास्ट थ्री ईयर्स में कंपनी के प्रॉफिट जो है वो टेन थाउजेंड के आगे ट्रेड कर रहे हैं। यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड का इलेवन थाउजेंड हुआ है, लगभग फाइव हंड्रेड सेवन हंड्रेड करोड़ से कम हुआ है, लेकिन फिर भी एक बहुत तगड़ा प्रॉफिट है इलेवन थाउजेंड। अगर हम लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म में कंपनी ग्रोथ की है, बहुत अच्छी तरह से ग्रोथ की है। फाइव थाउजेंड करोड़ से इलेवन थाउजेंड करोड़ तक कंपनी लेके आ चुके प्रॉफिट्स को। लास्ट ईयर से थोड़ा प्रॉफिट वन परसेंट से डाउन गया। यहाँ पे सेल्स की बात करें तो ट्वेंटी सिक्स परसेंट से सेल्स इंक्रीज हुई है, स्टॉक प्राइस ट्वेंटी सेवन परसेंट से डाउन गए, रिटर्न ऑन इक्विटी ट्वेंटी परसेंट से डाउन गए। तो ये एक अच्छी बात है कि स्टॉक प्राइस कम है लेकिन कंपनी फंडामेंटली उतनी कम नहीं हुई है। फंडामेंटल कंपनी स्टेबल है, स्ट्रॉन्ग है और स्टॉक प्राइस थोड़ी सी डाउन है। तो अभी जो है यहाँ पे अगर सपोर्ट लेवल पे ये शेयर आता है तो हमारे लिए एक अच्छा खासा चांस बनता है। हम देखेंगे वो टेक्निकल चार्ट पे। अगर हम बात करें प्रमोटर्स की तो seventy three percent share promoters के पास है, एफ आई के पास सिक्स परसेंट, डी आई के पास थ्री परसेंट, पब्लिक के पास sixteen point thirty six percent, other के पास जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट। सबसे ज़्यादा शेयर्स किसके पास है? प्रमोटर्स के पास है। मतलब प्रमोटर्स जो है वो कंपनी के बारे में पॉजिटिव है। लेकिन यहाँ पे और एक गड़बड़ ये है कि प्रमोटर्स स्टेबल नहीं है। 74% से 73, 1% शेयर्स जो है वो उनके कम हुए, लगभग मार्च 21 में ये कम हुए थे। अभी जो है वो 73% जो है डॉट यहाँ पे बच चुके हैं। तो ये एक ठीक ठाक बात है, मतलब 73 एक बहुत अच्छा खासा जो है वो पैटर्न हमें देखने को मिलेगा। 73% एक अच्छी वैल्यू के साथ प्रमोटर्स शेयर को होल्ड कर रहे हैं। टेक्निकल आ जाते हैं तो ये इसका टेक्निकल चार्ट, इस शेयर ने जो है अच्छा खासा सपोर्ट लिया है। सपोर्ट ऐसे ही नहीं लिया, इसका जो पास सपोर्ट था प्रीवियस सपोर्ट के पास से ही इसने सपोर्ट लिया है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये ऐसे ही सपोर्ट इसने नहीं लिया। अगर हम पास कंपेयर करें कंपनी का तो यहाँ पे इसने पहले भी इसी वैल्यू से जो था बाउंस बैक किया था। आप देख सकते हैं यहाँ से ये डाउन ट्रेंड शुरू हुआ था, लेकिन इसी वैल्यू से 397 रुपीज़ से लगभग लगभग इसने जो था बाउंस बैक किया था और जो इसने हाई बनाया था वो 700 के भी पार लग चुका था। तो अगर सिचुएशन वही बनती है, यहाँ से सेम ही वैल्यू से इसने फिर से एक बार सपोर्ट लिया है, जो कि एक अच्छी वैल्यू है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखने को मिलेगा। वहाँ से ये शेयर 435 तक अभी पहुंच चुका है। तो यहाँ पे फर्स्ट रेजिस्टेंस जो हमारा बनेगा शॉर्ट टर्म के लिए, तो उसकी बात हम कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट रेजिस्टेंस हम मुझे बनता हुआ दिख रहा है वो है इस वैल्यू पे लगभग लगभग फोर हंड्रेड एंड नाइन्टी थ्री, मतलब 500 के आसपास ये जो वैल्यू जो है बनती हुई दिखेगी। 500 का हम अगर टारगेट पकड़ते हैं तो हमें कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा शॉर्ट टर्म के लिए? 500 का एक फर्स्ट रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल सकता है। 13% का प्रॉफिट यहाँ पे भी लोग जो है वो उठा सकते हैं शॉर्ट टर्म में। अगर इसे ब्रेक करता है तो हमारा नेक्स्ट टारगेट जो बनेगा वो सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेल्व रुपीज़ का बनता हुआ दिखेगा, जो कि एक नेक्स्ट रेजिस्टेंस हमें फेस करता हुआ ये कंपनी दिख सकती है। लेकिन फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, इसके लिए अगर यहाँ से जैसे कि हम कह सकते हैं कि अगर यहाँ से डाउन साइड भी ये शेयर आता है तो अगर रेड मोमेंटम बनता है तो भी इसमें डरने की बात नहीं है, क्योंकि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है। लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी ही ऊपर ही जाने वाली है। यहाँ पे कोई भी अदर रीज़न नहीं है कि इसकी जो प्राइस वो बहुत डाउन चली जाएगी, ऐसा नहीं है, क्योंकि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है तो कंपनी को ग्रो करना ही पड़ता है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा चैनल सब्सक्राइब करके जाना। मैंने स्टूडेंट कोई भी बाय और सेल का सिग्नल नहीं दिया है, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई गई है। Thank you.